हलो बड़ीज ग्यान वाबा स्रीज में आप सभी का स्वागत है आज हम बाबा का फंडा में याद करने वाले हैं पेराइटल प्लेसेंटेशन के एक्जामपिल के बारे में और फ्रीसेंटल प्लेसेंटेशन के एक्जामपिल के बारे में जैसा कि आप लोग पीडियेफ की ब अब मैप की पीडिएफ दे जे है यही है मैप और पीडिएफ इतने से applies यह तो हम todays हो दो फूरा सेंटेस बना लिया है तरही बूब मैप की पीडिएफ याद करो जो भी PDF ठीक है अब इसमें दो प्लेसेंटेशन आपको याद हो जाएंगे यह जो पी है बैटा पी से हो जाएगा पेराइटल प्लेसेंटेशन पेराइटल प्लेसेंटेशन और ये जो pdf में last में f आ रहा है इसका मतलब हम free central presentation याद करें free central presentation free central presentation ठीक है अब ये जो यहाँ पर आप देखो parietal map में p का मतलब तो होगा parietal अब m का मतलब क्या है m का मतलब हो जाएगा mustard मस्टर्ड में condition पाई जाती ए का मतलब हो जाएगा आर्जीमोन तो मस्टर्ड और आर्जीमोन दो एक्जामपल NCRT में दिये गए हैं जिनमें parietal presentation और यही दो एक्जामपल आपसे पूछे भी जाएंगे अब pdf में p का मतलब हो जाएगा यहाँ पर primroge primroge और d का मतलब हो जाएगा dianthus यानि dianthus और primroge जो plant है इनमें free central presentation है दो एक्जामपल free central के दो parietal के map की pdf देदो से आप इनको बहुत आसानी से याद रख सकते हैं तो कैसा लगा बाबाजी का फंडा आप कमेंट करके बताईएगा चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो को लाइक और सेर करना बिल्कुल भी न बोलें अगली वीडियो में मैं आपके लेके आउंगा एकदम नया फंडा जो कि होगा जबरदस्त, सांदार और चांदार मैं हूँ डॉक्टर हरियोम कंकवार चैनल